चलिए एडजस्टमेंट नंबर टेन जो है, वो बड़ी छोटी सी एडजस्टमेंट है। बड़ी बड़ी एडजस्टमेंट के बाद कहते हैं ना हल्की फुल्की एडजस्टमेंट कर लेनी चाहिए। That is about interest on capital देखिए, सबसे पहली चीज़ हम बात कर रहे हैं प्रोप्राइटरशिप बिज़नेस की। प्रोप्राइटरशिप बिज़नेस का मेन फीचर क्या होता है? इसमें ऑनरशिप एंड रिस्क एक ही बंदे के पास होती है। ऑनर भी एक है रिस्क भी एक ही का है। मतलब पूरा बिज़नेस एक सिंगल पर्सन जो है, वो हैंडल कर रहा है and that is called the proprietor यही करता धरता है पूरे बिज़नेस का। और यही बिज़नेस के अंदर क्या लगाता है? बिज़नेस के अंदर कैपिटल इन्वेस्ट करता है। ठीक है, ये रहा बिज़नेस ठीक है? तो as per accounting norms business अगर इस प्रोप्राइटर को, अपने ही प्रोप्राइटर को कोई भी इंटरेस्ट देता है उसकी कैपिटल पर तो उसको हम बोलते हैं इंटरेस्ट ऑन कैपिटल तो interest on capital basically treated as an expense for the business ये बिज़नेस के लिए क्या माना जाएगा? खर्चा माना जाएगा, ठीक है? अब बिज़नेस के लिए खर्चा माना गया, लेकिन एज पर अगर हम इनकम टैक्स नॉर्म्स देखें तो प्रोप्राइटर अगर अपनी ही कैपिटल पर ब्याज लेता है तो उसको खर्चा नहीं माना जाता। लेकिन हम आ, अभी सिर्फ़ अकाउंटिंग की बात कर रहे हैं। तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल अगर बिज़नेस अपने ऑनर को कोई दे रहा है तो वो that is expense for business और वो एक्सपेंस कहाँ पर आएगा? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। ठीक है? उसके बाद जैसे कि आपने किसी से दस हज़ार रुपए उधार लिया, अब उस हज़ार रुपए ब्याज और लग गया उसके ऊपर तो आपको उसको कितना पैसा लौटाना है? ग्यारह हज़ार, है ना? या तो आप हज़ार रुपए ब्याज पे कर दो, अगर आप पे नहीं करोगे तो आपका लोन का जो अमाउंट है वो बढ़ जाएगा, है ना? ऐसे ही बिज़नेस के लिए ये जो कैपिटल है, ये भी एक तरह की का लोन है, ठीक है? हम इसको लोन बोलते नहीं क्योंकि एक्चुअल में बोरो नहीं करा हुआ, प्रोप्राइटर ने इन्वेस्ट करा, बट ये भी एक लाइबिलिटी है। अब इस लाइबिलिटी पर भी इंटरेस्ट लग गया तो ये लाइबिलिटी बढ़ जाएगी? बिल्कुल बढ़ जाएगी। तो ऐसे ही इंटरेस्ट ऑन कैपिटल का इंपैक्ट क्या होता है, पहले आप इसकी जर्नल एंट्री समझेंगे। इसकी फ़र्स्ट जर्नल एंट्री क्या होती है? बीइंग एन एक्सपेंस, ये डेबिट हो जाता है, interest on capital account debit, ठीक है? और ये कैपिटल में ही क्रेडिट हो जाता है, कैपिटल बढ़ जाती है इससे। मैंने कहा ना फर्म की लाइबिलिटी है वो जो बढ़ जाएगी, ठीक है? बिज़नेस की लाइबिलिटी बढ़ जाएगी, जो बिज़नेस है ऑनर से कैपिटल लिया वो कैपिटल में इंटरेस्ट भी ऐड हो जाएगा। उसके बाद इसकी दूसरी एंट्री क्या होती है, ये जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है बाकी खर्चों की तरह कहाँ चला जाता है? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। तो आपको यहाँ जर्नल एंट्री भी पता चल गई। अब अब इसका हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के अंदर अकाउंटिंग ट्रीटमेंट भी सीख लेते हैं। देखिए एक छोटा सा एग्जांपल ले रहे हैं हम। कैपिटल है, ट्रायल बैलेंस के अंदर जो कैपिटल दी हुई है दैट इज़ वन लाख, और एडिशनल इंफॉर्मेशन के अंदर अगर आपको क्वेश्चन कहता है provide Six percent interest on capital. तो क्या करेंगे आप? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के अंदर इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नाम का एक खर्चा, आईओसी मतलब इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, ठीक है। अब कितना इंटरेस्ट लगेगा? अगर एक लाख की कैपिटल साल के शुरू से ही लगी रही है तो पूरे साल का इंटरेस्ट, अगर कोई पीरियड में चेंज है, कैपिटल बढ़ रही है कम हो रही है, इन that case हम क्या करेंगे, वो उसी अकॉर्डिंगली हम इंटरेस्ट कैलकुलेट करेंगे। अब कैपिटल एक लाख की थी, इसी के अंदर इंटरेस्ट ऑन कैपिटल छह हजार रुपए ऐड भी हो जाएगा। तो अगर ओवरऑल देखा जाए तो इंटरेस्ट एक्सपेंस बन गया और कैपिटल में ऐड हो गया। एक्सपेंस बन के वो कैपिटल को कम भी कर रहा है और कैपिटल में ऐड भी हो रहा है, तो इसका इफेक्ट जीरो हो जाएगा, जो हमने अकाउंटिंग इक्वेशन चैप्टर में पढ़ा था, शायद आपको याद भी हो, नहीं हो तो उसके लेक्चर्स देख लेना, ठीक है। इसमें कोई डाउट है तो पूछ लो।
एडजस्टमेंट नंबर इलेवन जो है that is interest on drawings. जहाँ इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है वहाँ इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स भी ले ही लेते हैं। अब ये देखिए इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स में क्या होता है, अगर कोई प्रोप्राइटर बिजनेस से पैसा विड्रॉ कर रहा है पर्सनल यूज के लिए तो उसको हम बोलते हैं ड्राइंग्स। ड्राइंग से हमारी कैपिटल कम होती है। अब बिजनेस ने एक तो उसको पैसा दिया, ठीक है, अब बदले में वो इंटरेस्ट चार्ज करेगा ऑनर से, कहेगा भाई पैसा आप मुझसे ले रहे हो तो आप मुझे उस पर इंटरेस्ट दो। तो ये इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स जो होती है बिजनेस के लिए कमाई है, ठीक है। अब ये कमाई अगर ऑनर उसे कैश में दे देता है तो तो कोई दिक्कत नहीं है, नहीं तो इसके इम्पैक्ट क्या होते हैं वो मैं आपको भी बताता हूँ। सबसे पहले हम इसकी जर्नल एंट्री करेंगे। <clears throat> देखिए इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स इनकम है और इनकम क्या होती है क्रेडिट। जैसे इंटरेस्ट ऑन कैपिटल एक्सपेंस है, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग इनकम है, ठीक है। ये ड्राइंग्स के अमाउंट को और बढ़ा देती है, क्योंकि एक तो पैसा प्रोप्राइटर ने निकाला, उस पर से अगर वो इंटरेस्ट पे नहीं कर रहा हमें तो हम उसकी ड्राइंग्स में ही वो इंटरेस्ट ऐड कर देते हैं। हम मानते हैं कि और ज्यादा विड्रॉल हो रहा है, ठीक है। लाइक दस हजार रुपए प्रोप्राइटर ने निकाले, ये तो कैपिटल में से लेस होगा ही होगा। अब दस हजार रुपए पे हमने उससे ब्याज भी लेना था हजार रुपए, तो ये भी कैपिटल में से हम लेस कर देंगे, या तो प्रोप्राइटर में कैश दे दे, नहीं तो हम उसी की कैपिटल में से पैसा काटेंगे, क्योंकि लेना तो हमने अल्टीमेटली प्रोप्राइटर से है। तो अब जो उसकी कैपिटल है वो कितने से लेस हो जाएगी, ग्यारह हजार से, ठीक है। मतलब इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग ड्राइंग में ही ऐड कर दिया जाता है और कैपिटल में से माइनस करते हैं। तो इसने हमारी ड्राइंग्स को इंक्रीज कर दिया। सेकेंड, फिर ये जो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स है बाकी इनकम्स की तरह प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में चला जाता है। Interest on drawings to drawings account, और sorry profit and loss account. ये इसकी एक्चुअल जर्नल एंट्रीज है।
ठीक है, अब देखिए इसका इंपैक्ट क्या आता है, मैं छोटा सा एग्जांपल लेता हूँ। लेट से ट्रायल बैलेंस के अंदर कैपिटल दी हुई थी दो लाख, ड्राइंग्स दी हुई हैं तीस हजार, और एडिशनल इंफॉर्मेशन के अंदर दिया हुआ है charge six percent interest on drawings. For an average period of average period of six months. देखिए जब ड्राइंग की डेट गिवन ना हो तो हम कोई भी एवरेज पीरियड ले लेते हैं। यहाँ पे तो क्वेश्चन ने बता दिया कि छह महीने का ब्याज लगाना है। अब यहाँ पर प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के अंदर हम इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग को क्रेडिट साइड पे लिखेंगे, बाय इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स कितना, तीस हजार रुपए की ड्राइंग्स है, इस पर सिक्स परसेंट का हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट लेगा, सिक्स परसेंट पर एनम है, और छह महीने के लिए हम सिक्स बाई ट्वेल्व से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा नाइन हंड्रेड रुपीज। और बैलेंस शीट में इसका इंपैक्ट क्या आएगा, बैलेंस शीट में हमारी कैपिटल है दो लाख, इसमें से ड्राइंग्स तो लेस होगी होगी तीस हजार रुपए, इसके साथ साथ इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स भी लेस हो जाएगा। हम प्रोप्राइटर से इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग नौ सौ रुपये भी चार्ज करेंगे। तो दो लाख अगर वो कैश दे देता, बिजनेस के अंदर इतना ही कैश डाल देता तो ये लेस नहीं होता, उसकी कैपिटल को कम नहीं करता, लेकिन हमने उससे पैसा लेना है। ठीक है, तो ये कितना आ जाएगा, one lakh sixty nine thousand one hundred हमारी कैपिटल आ जाएगी। इसमें कोई डाउट है तो यू मे आस्क। अब जो हमारी एडजस्टमेंट नंबर ट्वेल्व है, that is about goods given as charity. अगर आप गुड्स को एज अ चैरिटी दे देते हो, गुड्स गिवन एज डोनेशन या फिर डोनेशन कर रहे हो, और goods given as free samples, अगर आप उनकी फ्री सैम्पलिंग कर रहे हो, और goods used for personal purpose, अगर ऑनर पर्सनली उन गुड्स को यूज कर रहा है तो क्या होगा? इन सब का एक ही आंसर है। देखिए ये मेरे पास सपोज गुड्स रखे हुए हैं, बड़े सारे गुड्स हैं, ठीक है, ये सारा मेरे पास स्टॉक रखा हुआ है, these all is my stock. अब क्या हुआ, इनमें से कुछ स्टॉक उठाकर मैं ले गया, ठीक है, कुछ स्टॉक उठा के मैंने, ठीक है, डोनेशन कर, डोनेट कर दिया। तो क्या मैंने गुड्स, मेरे जो गुड्स अवेलेबल फॉर सेल है वो कम हो गए? आंसर इज यस, है ना भाई। जब मैं गुड्स को खरीदता हूं तो किस अकाउंट में डालता हूं? Purchase account debit to cash या टू क्रेडिटर, है ना भाई। मैं उनको परचेज अकाउंट में क्यों डालता हूं? क्योंकि इनको मैं सेल कर रहा हूं, सेल करना है मुझे आगे फॉर पर्पस ऑफ सेल। तो इसलिए मेरा परचेज का जो खर्चा होता है वो डायरेक्ट एक्सपेंस होता है, क्योंकि वो गुड्स को करा जा रहा है और उन्हीं गुड्स को मैंने आगे बेचना है, तो डायरेक्ट एक्सपेंस है वो मेरा, ठीक है। लेकिन अब क्या हुआ, वो जो परचेज करे हुए गुड्स थे वो परचेजेस में रहे ही नहीं, वो सेल के लिए अवेलेबल ही नहीं रहे, वो तो हमने डोनेशन में डाल दिए, तो हमारी परचेज की वैल्यू रिड्यूस हो जाती है, ठीक है। सपोज अगर हमने दो लाख का माल खरीदा था, उसमें से बीस हजार रुपए का हमने डोनेट कर दिया, तो बीस हजार रुपए लेस हो जाएगा। अब हमारे पास गुड्स कितने के हैं जो सेल के लिए अवेलेबल है? एक लाख अस्सी हजार के, ठीक है। अब इस परचेज को रिड्यूस करने के लिए हमें परचेज अकाउंट को क्रेडिट करना पड़ेगा। हम दिखाएंगे कि जी ये जो परचेज का खर्चा था, ये परचेज का खर्चा तो तब था जब हमने इनको गुड्स को बेचने के लिए लिया था, अब वो बिके तो है नहीं, वो तो मैंने डोनेशन, डोनेट कर दिए, तो इसलिए उन गुड्स की कॉस्ट निकाल के मैं डोनेशन में दिखा दूंगा, ठीक है, या फिर मैं चैरिटी एक्सपेंस में दिखा दूंगा, डोनेशन या फिर चैरिटी एक्सपेंस अकाउंट डेबिट, ठीक है। और यहां पर मैं गुड्स की वैल्यू क्या लूंगा, जितने के वो मुझे पड़े थे, कॉस्ट लूंगा, उनका सेलिंग प्राइस नहीं लूंगा मैं, चाहे गुड्स की मार्केट वैल्यू ज्यादा हो, लेकिन मैंने जितने का खरीदा उतना ही स्टॉक कम करूंगा, ठीक है। तो बीस हजार का मुझे पड़ा था तो बीस हजार का स्टॉक मैंने कम कर दिया। और उसके बाद ये चैरिटी वाला जो खर्चा है ये प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में चला जाएगा, टू चैरिटी। मतलब अल्टीमेटली जो खर्चा ट्रेडिंग अकाउंट में आना चाहिए था परचेज के अंदर, वो परचेज में अब नहीं आएगा, क्योंकि वो हमने जो गुड्स हैं वो डोनेट कर दिए, वो हमारा दूसरा खर्चा बन गया। अब हम उन गुड्स को बेचने वाले नहीं है। और डायरेक्ट एक्सपेंस की तो डेफिनेशन ही है, any, any goods, any expenses on purchase of goods और any expenses incurred to bring goods into saleable condition is a direct expense, ठीक है।
कोई डाउट है तो पूछ लो इसके अंदर। सिमिलरली अगर मैं दूसरा लूं कि अगर हमने गुड्स को सैंपल कर दिया तो सेम केस है, गुड्स को सैंपल करा तो भी मेरी परचेज जो मेरी गुड्स की वैल्यू है वो कम हुई, मैंने उनको सैंपल कर दिया। इन दैट केस अगेन अगर मैं गुड्स को सैंपल कर देता हूं तो मेरे परचेज अकाउंट से वो गुड्स निकल जाएंगे क्योंकि मैं उनको सेल नहीं कर रहा, तो मेरे डायरेक्ट एक्सपेंस में नहीं होने चाहिए, मेरे स्टॉक के अंदर नहीं आने चाहिए। और उसको मैं कहाँ दिखा दूंगा, एडवर्टाइजमेंट अकाउंट पे। एडवर्टाइजमेंट अकाउंट डेबिट हो जाएगा उस केस में, ठीक है। या फिर goods distributed as free sample account, ठीक है। ये बहुत बड़ा हो जाएगा तो आप एडवर्टाइजमेंट में डालें तो ज्यादा बेटर है, और यहां पर भी उनकी कॉस्ट आएगी। अच्छा, अब थर्ड केस क्या था, अगर गुड्स को प्रोप्राइटर पर्सनल यूज के लिए यूज करे तो भी हमारे गुड्स कम हो जाएंगे, हमारा स्टॉक कम हो जाएगा। देन अगेन मैं अपनी परचेज वैल्यू कम कर दूंगा और उनको मैं कहाँ दिखाऊंगा, अगर मैंने कोई भी चीज पर्सनल यूज करी है तो वो मेरी ड्राइंग्स में चली जाएगी, ठीक है। तो we have all the three cases, ठीक है। सबके अंदर जो एंट्रीज होंगी, अगर चैरिटी करी है तो चैरिटी वाली केस के अंदर हमारा charity expense account debit to purchase account. अगर हमने एडवर्टाइजमेंट करा है तो एडवर्टाइजमेंट अकाउंट, फ्री सैम्पलिंग करी है तो advertisement account debit to purchase account. और अगर हमने ड्राइंग्स करी, पर्सनल यूज करा है तो drawings account debit to purchase account. इनमें कोई डाउट है तो पूछ लो। देखिए अब ट्रायल बैलेंस के अंदर परचेज वैल्यू दी हुई है दस लाख की। एडिशनल इन्फो, एडिशनल इन्फो के अंदर दिया हुआ है goods costing rupees five thousand given as charity, हमने उनको चैरिटी कर दिया, ठीक है। Goods costing eight thousand, market value ten thousand, taken by proprietor, proprietor ले गया, ठीक है। एक और नई चीज ऐड करूं, goods costing four thousand given to employees, हमने एम्प्लॉइज को दे दिए in lieu of their salary and outstanding salary forty thousand ठीक है, ये नया पॉइंट डाल दिया। काम आएगा आपके। Goods costing six thousand given as sample इनको सैंपल कर दिया। ठीक है जी? तो अब इनके ट्रीटमेंट्स क्या होंगे? ये फ़र्स्ट सेकंड और फोर्थ पॉइंट में आपके साथ पहले डिस्कस कर लूँगा। ये सैलरी वाला पॉइंट जो है बाद में डिस्कस करूँगा। ठीक है? तो यहाँ पे हम बनाने जा रहे हैं ट्रेडिंग अकाउंट इसके इम्पैक्ट जो आएँगे ट्रेडिंग पीएनएल पर आएँगे बैलेंस शीट पे नहीं आएँगे। क्योंकि खर्चे इधर उधर हो रहे हैं बस। ये ट्रेडिंग अकाउंट नहीं बैलेंस शीट पे भी आएगा इम्पैक्ट आएगा आएगा। ये है ट्रेडिंग अकाउंट मैं अलग अलग बना रहा हूँ ट्रेडिंग और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट साथ में बना सकते हैं ऊपर नीचे, लेकिन मैं अलग अलग बना रहा हूँ। देखिए टू परचेज दस लाख रुपए की हमारी परचेज फिगर्स है जो ट्रेडिंग में आ गई। अब इसमें से जो गुड्स कम होते रहे, जैसे कि चैरिटी पाँच हज़ार की गुड्स ये कम हुए, ये चैरिटी का खर्चा कहाँ चला गया? प्रॉफिट एंड लॉस में चला गया, क्योंकि charity is not a direct expense. Proprietor ने जो लिए गुड्स वो ड्राइंग्स आठ हज़ार जितने के भी लिए, मार्केट वैल्यू कोई भी हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इसका जो नेक्स्ट इंपैक्ट आएगा वो आएगा हमारी बैलेंस शीट पे, कैपिटल में से कम हो जाएगा। यहाँ मैं बैलेंस शीट बैलेंस शीट में कैपिटल में से जो ड्राइंग्स हैं, ठीक है, जो गुड्स गुड्स निकाले हैं, ड्राइंग ऑफ़ गुड्स, आठ हज़ार रुपये लेस हो जाएगा, माइनस, ठीक है। अब आ जाते हैं ये जो सैंपल करा है, सैंपल वाले गुड्स भी जो होगा, सैंपल वाले जो गुड्स हैं छह हज़ार, वो यहाँ से परचेज में से कम हो जाएँगे, गुड्स तो कम होते जा रहे हैं ना, और ये चले जाएँगे एडवर्टाइजमेंट में छह हज़ार के। अब बात रहेगी थर्ड पॉइंट, कह रहे चार हज़ार के गुड्स हमने एम्प्लॉयज़ को दे दिए in lieu of their salary. In lieu of their salary मतलब सैलरी के लिए, ठीक है, सैलरी की बजाय हमने उनको चार हज़ार के गुड्स दे दिए और चाल, चालीस हज़ार की सैलरी भी देनी बाकी है। इसका मतलब टोटल सैलरी का हमारा खर्चा कितना हुआ, चालीस हज़ार हमने देना है अभी, और चार हज़ार रुपए कि हमने उसको गुड्स दे दिए, तो टोटल सैलरी का खर्चा कितना हो गया, फोर्टी फोर थाउज़ेंड। अब इसको कैसे करें, ये देखिए, अब जो गुड्स हमने सैलरी एम्प्लॉयज़ को दे दिए फॉर सैलरी, वो भी यहाँ से कम हो जाएँगे, है ना भाई, वो अवेलेबल तो रही नहीं सेल के लिए, और वो कहाँ ऐड हो जाएँगे, वो सैलरी में ऐड हो जाएँगे, ठीक है। सैलरी में चार हजार की गुड्स ऐड हो गए और कुछ आउटस्टैंडिंग सैलरी भी है चालीस हजार की, वो भी यहाँ चली गई। तो टोटल खर्चा कितना आ गया प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में, फोर्टी फोर थाउज़ेंड। और आउटस्टैंडिंग सैलरी हमारे लिए एक लायबिलिटी है जो हमने एम्प्लॉयज को पे करनी है, ठीक है। ये है क्वेश्चन टी एस ग्रेवाल में, ऐसा कुछ मिलता जुलता, तो आपको अब समझ आ जाएगा, आप करेंगे तो, ठीक है। गुड्स जो दिए, गुड्स तो कम होंगे ही होंगे, और वो सैलरी में ऐड भी होंगे क्योंकि सैलरी के बजाय दिए हैं, ठीक है, कोई भी अगर आप कुछ भी कैश दो या फिर आप कैश की बजाय गुड्स दे दो तो सैलरी में से काटोगे ना, बैलेंस अमाउंट उसको दोगे। किसी की सैलरी पचास हजार है, आपने बीस हजार की गुड्स दे दी तो आप उसकी सैलरी तीस हजार दोगे आप। ठीक है, इसमें कोई डाउट है तो यू मे आस्क। ठीक है, फटाफट नेक्स्ट वीडियो के लिए आ जाओ, नेक्स्ट वीडियो देखते हैं।